प्रकाशित वाक्य उसका 21 अध्याय और उसका 21 अध्याय आज मैं आपसे एक शब्द पर बात करना चाहता हूँ प्रकाशित वाक्य के 21 अध्याय में और वो शब्द हमारे ब्लेसिंग से आस्मान में जो हमें ब्लेसिंग मिलने वाली है उससे जुड़ा हुआ 21 अध्याय और साथ वी आए जो जय पाए वही इन वस्तुओं का वारिश होगा कंडिशन है जो वस्तुओं स्वर्ग में है जो परमेश्वर हमें देना चाहता है उन्हें हासिल करने के लिए हमें जय प्राप्त करना होगा बिल्कु सीजी सी बात है कि ओलंपिक में पदक पाने के लिए आपको जीतना होगा आप और कोई हित्मत करके आप बहुत धनी हो आप बहुत गरीब हो आप बहुत गोरे हो आप बहुत काले हो आप बहुत लंबे हो बहुत चोड़े हो कोई फरक नहीं पड़ता आपकी कोई काबलियट वहाँ काम नहीं आएगी केवल इसके कि आप जिस प्रतियोगिता में हैं उसमें जय पाएंगे अगर आप जय पाज आएंगे तो आपको पदक मिलने में कोई रोक नहीं सकेगा और व्यक्तिकत रूप से आपने अभी गेम देखा होगा उलपिक का व्यक्तिकत रूप से लोगों ने मेहनत की जय पाएंगे और पदक हासिल हुआ और बाइबल बड़े इस पश्चुप से हमसे बात करती है और कहती है कि जो जय पाएंगे वही इन वस्तुओं का वारिश होगा बिलकु सिद्धी सी बात और परमेश्वन ने हमें जय की आत्मा दी है मित्रो विजय होने की आत्मा दी है कोई ऐसी चीज नहीं है जो हमें जयवन होने से रोक दे आप अपनी गरीबी परमत रोईए अपनी अमीरी परमत रोईए अपने स्वास्त परमत रोईए हम बिमार हैं हम अच्छे हैं हम यहां रहते हैं हम वहां रहते हैं किसी बात रोमियो की पत्री में लिखा है कि फिर कौन है जो दंड किया गया देगा मसी ही है जो मर गया वरन मुर्दों में से जी उठा और परमेशर के दाइनी ओर है और हमारे नीविदन भी करता है रोमियो की पत्री उसका आठवाद ज्याए और पैतिस्वी आए कौन हमको मसी के प्रेम से अलग करेगा अभी ध्यान से सुनियेगा मैं उसी जै से आपको यहां लेकर के आना चाहता हूँ कि ये जै आखिर मिलेगी कैसे बगलवाले को चुके पूछिए जै मिली जै मिली क्योंकि जो जै पाए ध्यान से सुनिये मेरी बाद जो जै पाए वही इन वस्तुओं का वारिश होगा यानि जो जै ना पाए वो तो हरा हुआ है और परमेश्वर किसी हारे हुए व्यक्ति को नहीं ग्रहन कर सकता स्वर्ग के राज में तो आपको जै वन्त हो करके जाना है आप अभी अदुग्रय का जमाना है अभी आप हारे हुए है किसी चीज़ से प्रभू के चरण में जैवन्त से भी बढ़कर हो गया सारी दुनिया से वो हार गया मगर प्रभू के शरण में आकर के वो जैवन्त से भी बढ़कर हो गया और दूसरा चोर दुनिया से भी हारा आस्मान से भी हारा स्वर्ग की नजर में भी हारा मैं आप से निवेदन करना चाहता हूं मित्रो इ जाई आत्मा परमेश्वन ने हमें भय की नहीं जाई की आत्मा दी है और इसलिए कोई ऐसी चीज नहीं है किसी चीज का बहाना कत्ताई मत कीजिएगा कि फलानी चीज की वज़े से हम जाई नहीं प्राथ कर पारें ये आपकी अपनी सोच हो सकती है क्योंकि बहुत इस के प्रेम सालग करेंगे क्या क्लेश या संकत या उपद्रव या अकाल या नंगाई या ज्जोखिम या तलवार क्या चीज़ है जो आपको रोकिये हुए है जैपराप्टकरने से आप खुद अपनी राह में जैसे मैंने एक कारी हो उन वस्तुओं के वारिस हो और जानते हैं आप जै इस जै के लिए जो मसीही जीवन की जै है ये तोप से और तलवार से और जगड़े और लड़ाई और मारपीट और युद्ध से नहीं क्योंकि हम जै एक दूसरे हत्यार से प्राप करना चाहते हैं और जैसा अभी हमने पढ़ा रोमियो की पत्री उसका आठवा ध्याए कौन हमको मसी के प्रेम से अलग करेगा जैसा मैं कहा रहा हूं कि बिना जै के हमें वारिस नहीं हो पाएंगे हमें उन चीजों का अधिकारी ह प्रमेश्वर नहीं मिलेगा जो परमेशों ने हमाई लिए रखा है तो आप सवाल इस बात का कि यये जै प्रात कैसे करें जै के लिए कोई और हत्यार नहीं कोई लाठी डंडे का इस्तेमाल नहीं कोई इर्शिया द्वेश का इस्तेमाल नहीं कोई बगबग जग्यक क्या इस्तेमाल नहीं एक शब्त का इस्तेमाल कीजिए और जानते क्या है वो है प्रेम और प्रेम एक आत्मा है जो प्रभू ने हमें दि वो सब तो बाद में आया लेकिन यहुना 316 क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया उसने जय पाई अपने प्रेम से इस जगत पर जय पाई और आज मैं आपको उत्साहित करना चाहता हूं मित्रों कि आज तो गोला बंदूग चलाने की जरूवत नहीं है आपको बहुत हथियार ले करके और बहुत युद्ध में जाने की जरूवत नहीं है एक काम कीजिए एक आत्मा को अपने में बसा लीजिए और वो है प्रेम की आत्मा और जैसा आभी हमने पढ़ा कौन हमको मसी के प्रेम से अलग कर सकता है और प्रेम किसमे प्रेम अपने परमेश यूश्वर से प्रेम होगा वित्रो तो आपके अंदर जय की आत्मा आजायेगा तब आप हर चीज़ पर विजय हो जाएंगे तब आप हर चीज़ पर जैवन्थ हो जाएंगे लेकिन प्राब्लम यह है कि यह प्रेम की आत्मा हो किसे प्रेम आपस में तो बात की बात है पहले जब मसी का प्रेम आप में आ जाएगा जब आप जीजस से प्रेम करने लगेंगे जब आप येस्व मसी से महबत करने लगेंगे तो जय की आत्मा आप में आएगी याद रखेगा जिस दिन आपने येश्व मसी को रियल प्यार कर दिया रियल आई लव यू जीजस बोल दिया रियल आई लव यू जीजस कह दिया और कर दिया उस दिन एक ऐसी आत्मा प्रेम की आत्मे आप में आएगी कि आप जैवन से भी बढ़ करके हो जाएंगे इस प्रेम की कमी की कारण परमेश्वर के प्रती हमारा प्रेम ठंडा हो गया मित्रों दमे नहीं रह गया उस प्रेम में वो प्रेम एक रिच्वल हो गया है एक रीत रिवास हो गया हाँ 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 प्रभू को प्यार करते है इसाई है प्रभू को बाने वाले नई मित्रो ये प्रेम एक बहुत डिफरेंट तरीके का प्रेम है इस प्रेम की ना कोई गहराई है ना उचाई है ना कोई सीमा है ये प्रेम इतना बढ़ करके है जिसको कोई नाप नहीं सकता है और मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूँ आज की आप उसी मसी के प्रेम को अपने जीवन में बसने दीजिए रोमियो की पत्री, आठवाध याए, 28-वी आए हम जानते हैं कि जो लोग परमेश्वर से प्रेम रखते हैं उनके लिए सब बाते मिलकर भलाई ही को उत्पन करती है जब आप परमेश्वर से प्रेम करते हैं मिलकर जानते हैं कि जो प्रेम करते हैं इस ने तो प्यार किया है, वो तो अपना प्यार निचावर कर चुका उसने तो अपने दोनों हाथों में कीले, अपने पैर में कीले, अपने सर पर काटो का ताज, अपने मुपर थपर, अपने पीट पर कोड़े, अपने मुपर थूक सहा मित्रो आपके अंदर कितना प्यार है क्योंकि जो जय पाए वही इन वस्तुओं का वारिस होगा और बगैर परमेश्वर से महबत किये आप जय नहीं प्राप कर सकते हैं और सुनिए आपका यह अरे हम दुआ करते हैं अरे हम यह करते हैं अभी मैं वहीं लेकर क्या रहा हूं कि बिना महबत के आप जय प्राप कर ही नहीं सकते आपके सारे टैलेंट आपके सारे गुर्ण आपकी सारे बाते एक शब्में नहीं थे और वो है परमेश्वर से प्यार जब परमेश्वर से प्यार होगा ना तो जय की आत्मा आप पर राज्य करेगी आपके एंदर एक जय आ जाएगा और जो जय पाए यानि एक एक ऐसी चीज है जिसको आप पाते हैं और जिसको आप खो भी देते हैं अगर आपने जय प्राप्त नहीं की तो यानि आपने जय को खो दिया that is something that you receive कि आपको प्राप करना पदक कोई आपके बिस्तर पर आकर के सोते हुए रजाई ओड़े कंबल ओड़े हुए है आश्वी पड़े हुए और आपको कोई पदक लाकर करके नहीं देगा उसके लिए आपने यत्न किया है प्रेत्न किया है उस जय को प्राप करने के लिए क्योंक आशित वाके में जो मैंने राज्य तुमको दिखाया है, जो मैंने सिहासन बनाया है, उस पर तभी राज्य करोगे, जब तुम जये प्राप्त करोगे, हालेलूग्या, और आज सुबै मैं आपको साहित करना चाहता हूं, कि मित्रो महरबानी से अपने जीवन में जये पर जये प्राप्त करते चले जाएए, हर चीज़ पर, और जैसे मैंने कहा, कि उसका फर्मूला क्या है, कैसे प्राप्त करेंगे, मैं थोड़ी देर में आपको यह समझाना चाहता हूं, कि परमेश्वर का प्यार ही, आपको जयेवन से भी बढ़ करके बना सकता है, और परमेश्वर को उसने ललकारा, और पांच पत्र में, सब बाते चोड़ दीजे, मेरा प्रश्वर यह है, कि उसको गोलियात से भीरने की क्या जरूवत थी, गोलियात ने उसकी बकरी चुराई थी, गोलियात ने उसको बुरा भला कहा था, गोलियात उसके घर का छपर उजार दिया था, गोलियात ने उसके, क्या आख रिए बताईए, गोलियात की दाउद से क्या दुश्वनी थी, मेरे कोई बताई, एक भी दुश्वनी नी, गोलियात ना दाउद को जानता था, और ना दाउद गोलियात को जानता था, दाउद तो गया था, यूट्व को देखने के लिए, आरे यह कौंची बात हुई, आप समझी नहीं रहें ना, आप तो सोच रहें कि हम बोल रहें, अपने दुश्मनों से प्रेम करों, अरे दुश्मनों से तो आप बात में प्रेम कीजेगा, पहले तो आपका जो दोस्त है, आपका जो मित्र है, जिसने आपके लिए जान दी है, जिस जो आस्मान से जमीन पर आ गया पहले उससे प्यार कीजिए और उसके बाद अपने दुश्मनों से प्यार कीजिएगा पहले दोस्तों से अपनी दोस्ती उस दोस्त से अपनी दोस्ती निभा दीजिए पहले उस दोस्त के प्रति अपनी जान देने के लें तयार हो जाये उसके बाद दुश्मनों की बात कीजियेगा दाउद ने कहा, यह कौन है जो मेरे परमेश्वर को ललकार रहा यह क् tactical खतना रही था जो जीरते परमेश्वर को मेरी बात सुनिए, दाउद के मन में अपने परमेश्वर के प्रती एक ललकार थी एक महबबत थी एक प्रेम था और वो प्रेम यहाँ पर गोलियाग की आवाज से गोलियाग के ललकारने से कम हो रहा था दाउदे कहान नहीं यह महबबत गोलियाग नहीं कम कर सकता है कौन है जो हमको मसी के प्रेम से अलग कर सकती है क्या तलवार क्या नगई क्या आभाओ क्या चीज हमको परमेश्वर के प्रेम से अलग कर सकता है कुछ भी अलग नहीं कर सकता है इस गोलियाद को तो मैं मारूंगा Do you know why? Because he loved his God क्योंकि वो परमेश्वर को प्यार करता था बेहिंतिहा प्यार करता था बोला मेरी जान ही चली जाएगी बात छोड़ दीजे लेकिन मेरे परमेश्वर के खिलाफ कोई आवाज नहीं उठाएगा और आज भै आपसे पूशा चाहता हूँ आप वेक्तिकात रूप से तो बड़े गुसा हो जाते हमारी पाटी में नहीं आए हमारी शादी में नहीं आए हमने बुलाया था हमारे घर नहीं आए हमारी दावत पने नहीं आए हमारे फलाने नहीं आए हमको मज़गर आए सब को परसनल बहुत दिखाई देता है कभी चर्च के लिए गुसा हो करके दिखाईए आप हमारे चर्च रही आते हमने आपको बुलाया था हमने आपको दावत दिया था आप हमारी प्रेर मीटिंग में नहीं आए इसके अंदर हमको गुसा नहीं करता अरे चर्च ही में नहाए कोई बात नहीं मीटिंग ही में नहाए शादी में जरूर आईएगा हमारी दावत में जरूर आईएगा और हमारे पार्टी में जरूर आईएगा और हमारे घर पर दरूरत मैं उसके खिलाफ नहीं हूँ खुदा करे की हमारे यहां लोग आए लेकिन कोई ऐसा जजबा रखे कि जब हम चर्च आए तो महबत के साथ आए प्रेम के साथ आए उसके साथ इतनी इतनी महबत हो जाए कि जो हमारे प्रभू को प्यार नहीं करता मैं भी उसको प्यार नहीं करता हूँ क्योंकि मेरे प्रभू के लिए बहुत प्यार है मेरे जीवन में मेरे प्रभू को मतलल कारना मैं किसी दूसरे के आगे जुक नहीं सकता हूँ मेरा प्रभू मेरे लिए महान है और याद रखेगा जब प्रभू से प्रेम होगा, तो बाकी सारी चीजे अपने आप आती जाएंगे, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, कुरंथियो, पहला कुरंथियो, उसका बारावा अध्या है, मेरे साथ आएए, पहला कुरंथियो, उसका बारावा अध्या है, पहला कुरंथियो, उसका तेरहवा अध्याय सब जानते हैं। बोलते हैं ये लव चैप्टर अफ दबाइबल है। बिल्कुर ठीक बात। प्रेम के बारे में बहुत बड़ी बात है। लेकिन शुरुआत इसकी बारवे अध्याय से हो रही है। सुनिए। बारवे अध्याय के 28-वी आयत से मैं पढ़ता हूँ। पहला पुरंथियों बारवा अध्याय अध्याय अथाइस्वी आयत से। और परमेशों ने कलीशिया में अलग-अलग व्यक्तिन युक्ति हैं। प्रतम प्रेरित, दूसरे भयुदक्ता, तृष्टे शिक्षक, फिर स बुद्देशक है, क्या सब साबर्त के काम करने वाले है, क्या सब को चंगा करने का वर्दान मिला है, क्या सब नाना प्रकार की भाषा बोलते हैं, क्या सब अनुवात करते हैं, तुम बड़े से बड़े वर्दानों की धुन में रहो, परम तू, अब सुनिए, आप कहेंग कई सब अनुआत करते हैं कि यह सब को चंगार करने का वर्दान मिला है नहीं मिला हैना कोई बात नहीं आगे सुनिए परंतु मैं तुम्हें और भी सबसे उत्तमबार बताता हूँ अब सुनिया तो क्या चंगा करना वर्दान है हाँ है वो अच्छा वर्दान है वो उत्तम वर्दान है क्या अन्य भाषा पोलना उत्तम वर्दान है हाँ वो भी उत्तम वर्दान है मगर मैं तुमको और भी उत्तम वर्दान, जो इन वर्दानों से बढ़ करके है, मैं एक मार बताता हूँ, एक उत्तम और भी सबसे उत्तम बार, which is the best, which is the excellent, nothing come close to that, और तब तेरा हुआ अध्याय शुरू होता है, सुना आपने, अब मैं नहीं जानता हूँ कि किसने इसको अलग कर दिया, क्योंकि जब पॉलूश न लिखा होगा, तो इस तरह से अलग अलग करके नहीं लिखा होगा, चैप्टर बाइस नहीं लिखा होगा, बाद में किसी ने किया, लेकिन बारमा अध्याय ही तेरावी अध्याय की शुरुवात है, मैं तुमको एक और भी सबसे उत्तम मार्ग बताता हूँ, और मित्रों, आप भश्द्वारी नहीं कर सकते, आपको चंगाई करने का वर्दान नहों, मत घबराइए, कोई बात नहीं, उसकी धुन में रही है, कहता है, तुम और भी वर्दानों की धुन में रहो, मगर देर इस ए वे, विच इस मच मोर एक्सलेंट देन अल अफ दीस तिंग्स, ये सारी चीजे बेकार हैं, अगर महबत नहीं है, अगर प्रेम नहीं है, चार चीजे मैं बात करके आपसे विदा लूँगा, नमबर एक, कि आपके सारी स्प्रिच्वल गिफ्ट से ज़्यादा उत्म प्यार है, पहला कुरंथियो, तेरा हुआ अध्या, और पहली आए, यदि मैं मनुश्यों और स्वरदूतों की बोलियां बोलू, इस्प्रिच्वल गिफ्ट, मनुश्यों की बोली, और स्वरदूतों की बोली मित्रो, महमुली समझ रहें आप इस दान को, इस गिफ्ट को आप महमुली समझ रहें, आपको याद होगा, जब पवित्रात्मा का दान पेंटिकोस के दिन मिला सब मनुश्यों की बोली बोल रहे थे क्योंकि जितने लोग वहां आए थे कोई गलीली से, कई करानी था, कोई कहा कहा का था सब जगा जगा के थे और वो अपनी जबान में इन यहूदियों को बोलते हुए सुन रहे थे और उनको मालूम था कि यहूदी कितना बोलेंगे लेकिन यह धडले से हमारी बोली बोले जा रहे मैं मनुश्यों की बोली बोलू और स्वरक दूतों की भी बोली बोलू आप माबुली मत सबज़े you are speaking in the language of angels कितनी अगर कोई सब्दूद की भाशा में बोलने लगे उसकी जबाए अरे बाप अरे बाप अरे बाप हम लगेंगे अरे बाप अरे बाप करने मनुश्यों के बोली अरे इनको तो Chinese भी आती इनको Japanese भी आती इनको Korean भी आती इनको Spanish भी आती इनको English भी आती अभी तो दो language हम लगे लगते हैं तो हार मत जाता मैं मनुश्यों की बोली बोलू और सरवदूतों की बोली बोलू कौई फाइदा नहीं है वो यह नहीं कहता की मनुश्यों की बोली बेकार है और वो यह नहीं कहता कि सर्दूतों की बोली नहीं बोलो बोलो लेकिन अगर मैं प्रेम ना रखूँ तो मैं ठंधनाता हुआ पीतल और जंजनाती हुई ठाजू अज बहुत से लोग सिर्फ जंजना रहें जंजना रहें एक ही आवाज क्योंकि प्यार महबबत नहीं मनुश्यों की बोली बोल रहे हैं सर्दूतों की बोली बोल रहे हैं मगर महबबत नहीं है मित्रों बड़े बड़े लोग है बड़े बड़े चंगाई का वरदान है उनको लेकिन आप उन तक पहुच नहीं सकते हैं 12 लोग को फोन करना पड़ेगा उन तक पहुशने के लिए जानते हैं क्यों? क्योंकि प्रेम नहीं है, अपने आप को उनोंने इतना उचा उठा दिया है क्योंकि वो तो मनुश्यों की बोली बोल रहे है, वो तो सरग दूतों की बोली बोल रहे है पास्टर साहब से आप मिल नहीं सकते है पास्टर साहब तो फोन नहीं कर सकते है पास्टर साहब से बात नहीं कर सकते है जानते हैं क्यों? क्योंकि पास्टर साहब तो मनुश्यों की बोली बोलते बड़े लेंग्वेज की ग्यान है उनको पास्टर साहब तो सर्फ दूचों की बोली बोलते होंगे लेकिन पास्टर साहब प्यार नहीं है पास्टर साहब में प्यार नहीं Thank You Jesus मसीहों प्रभूग के प्रती प्यार के बगएर आपके जीवन का कोई मतलब नहीं कोई मकसद नहीं अगर आप चाहते हैं कि आप जैवन्त से भी बढ़ करो अगर आप चाहते हैं कि उन चीजों के आप वारिस बने तो जैपराप कीजे और जैसा पौलूस बड़े हियाव के साथ लिखता है चाहे मैं मनुश्यों की और सर्दूतों की बोल या बोल होंगा मैं बहुत बड़ा ग्यानी और जो भी लेकिन अगर प्रेम नहीं है किसके प्रती परमेश्वर के प्रती अगर प्रेम नहीं है क्योंकि परमेश्वर के प्रती प्रती प्रेम होगा तभी लोगों के प्रती प्रती प्रेम होगा और वही प्रेम सच्चा और सिद्ध प्रेम होगा, अब आगे चलिए, पहले तो हमने देखा, नमबर वन, कि आपके spiritual gift, आपके आत्मिक जो वर्दान है, उनसे बहतर प्रेम है, फिर आपके knowledge से पहड़कर, आपके ज्ञान से बढ़कर, आगे सुनिए, और यदि मैं भविश् कर सको, और सब भेदों, और सब प्रकार के ज्ञान को समझो, अरे ये तो PhD है, ये तो बहुत-बड़े डॉक्टर है, और ये तो बहुत-बड़े प्रोफेसर है, और ये तो भिशप साहब है, बहुत ज्यान है, बहुत बाले जो हुआ करे, घ्यान की खज़ाबी नहीं, वो नहीं कहा रहा कि भेत की बाते बालुस्त खुदे भेत की बाते वो यह कह रहा है कि परमेश्वर से प्यार कहा गया कहीं इस ग्यान हासिल करने के चक्र में कहीं घमंड ने तो जगा नहीं ले ली और जब घमंड आएगा तो परमेश्वर का प्यार दूर हो जाएगा जब परम आपको जय प्राप्त नहीं करने देगा परमेश्वर का प्यार आपको जय प्राप्त कराएगा लेकिन जब तक आपके अंदर वो परमेश्वर का प्यार मौजूद नहीं है परमेश्वर का प्रेम जब तक नहीं हमित्रों तब तक आपका ज्यान आपके भेट की बाते जानने का अनुभाव भविश्द्वानिया गुट फर न थी आज बहुत से मसीहों को बहुत से बड़े बड़े प्रचारकों को मैंने देखा बड़ा ग्यान है मैं इज़त करता हूं कि मैं बहुत एत्राम करता हूं कि लेकिन मित्रो महबद की जब बात आती है तो सब बेकार हो जाता है महबद ना परमेशर के प्रती और ना लोगों के प्रती है और सुनिए तो नंबर एक प्रेम आत्मिक वरदानों से उत्तम है प्रेम सब प्रकार के ज्यान से भी ज्यादा उत्तम है फिर तीसरा प्रेम आपके विश्वास से भी ज्यादा उत्तब है अरी क्या बोल रहे हैं यह सुनिए क्या लिखा हुआ है और मुझे यहां तक पूरा विश्वास हो कि मैं पहाडों को हटा दू आपको याद होगा ये शुमसिर कहा कि राई कि दानी के पराबर अगर बंदर में जहां गिरेगा मनलब सोचिए आपका विश्वास इतना तगड़ा लेकिन आज अपना पहार उठा करके दूसरे के सामने रख दे रहें लोग करें रहें भईया अपना पहार तो अटा दिये हमारे सामने पहार का है रख दी जानते क्यों क्योंकि प्रेम नहीं है हमने अपने इर्शिया में अपने द्वेश में अपना पहार तो हटा लिया और दूसरे के सामने एक पहार खड़ा कर दे दूसरे के सामने एक समस्या खड़ी कर दे अगर मुझे यहां तक विश्वास हो कि मैं पहारों को हटा दू सोचिए अगर प्रेम न रखो तो मैं कु कुछ भी नहीं है अगर प्यार नहीं है अगर मसी के प्यार के से प्यार नहीं और अगर मसी के लोगों के प्रती प्यार नहीं तो आप कुछ भी नहीं तो नमबर एक आपके आत्मिक वर्दानों से कहीं उत्तम भलों से क्या कहा मैं तुमको और भी सबसे उत्तम मार्ग बताता हूँ और याद रखिएगा प्रेम जो है वो एक ऐसा मार्ग है जो आप एक्तियार करते हैं ये वर्दान नहीं है ये आप में इन बिल्ट है ये बना हुआ है इसको हासिल नहीं करना है ये अल्रेडी है इसको प्रेक्टिस में लाना है इसको शो करना है परमेश्वर के आप जो यहां बैठे है ये परमेश्वर के प्रती प्यार आपका शो करना है Saturday Sunday आते ही आप बिल्कुल मचल जाते हैं चर चाने के लिए Saturday से ही आपके मन में एक जिग्यासा होने लगती है एक जोश होने लगता है एक उच्चुता होने लगती है चर जाना, संडे जाना, परमेश्वर के अरापना करना इस्तूती प्रशंसा करना है क्वाइर के साथ गीत मिला करके गाना है संगीत मिला करके गाना है आपको परमेश्वर के वचन का अध्यान करना है उसका वचन सुनना है, विश्वास को बढ़ाना है जानते हैं क्यों? क्योंकि परमेश्वर के प्रती आपके दिल में प्यार है और यही आपको जय प्राप्त करने का अधिकारी देगा यही जय प्राप्त करने की ताकत देगा और उसे जय के द्वारा आप उन वस्तुओं के वारी सोंगे जो परमेशर आपको देना चाहता है इस प्रेम में घटी मत होने दीजेगा प्रेम में कमी मत होने दीजेगा कुछ आपके पास रहे या ना रहे कमी रहे बेसी रहे गरीबी रहे अमीरी रहे दुक रहे बिमारी रहे किसी भी हालत में हो परमेशर के प्रती दाउद जंगल में रहता था जंगल में अकेले रहता था भेर बकरियों के साथ कभी खाने को मिला नहीं मिला लेकिन परमेशर के प्रती उसने कह दिया यहुआ ही मेरा चरवा है कितना बड़ा उसका प्यार था और खुदा ने उसको कितना अजीम किया कितना जैसे भी बढ़ करके परमेशर ने उसको इस्तिबाल किया आज परमेशर आपको भी इस्तिबाल करेगा तीन बाते आत्मिक वरदानों से बढ़ करके प्रेम आपके ग्यान से बढ़ करके प्रेम आपके विश्वास से बढ़ करके प्रेम और चौथी बात कि आपके उधारता से बढ़ करके प्रेम सुनिए यदि मैं अपनी संपूर्ण संपती कंगालों को खिला दू या अपनी देह जलाने के लिए देदू सोचिए पूरा सब कुछ हमने जिरो कर दिया अपनी संपूर्ण संपती कंगालों को दे दिया कंगाल का मतलब फिर वहां से वापस नहीं आना है वो नहीं और आप ने अपनी देह जलाने के लिए मतलब अपने आपको बिल्कुल शुनी कर दिया आपने आपको अपनी देह को आपने इतनी सकदर यूस किया पर कि आप सोचें कि हम कितना benevolent काम कर रहे कितने उदार तका काम कर रहे कितनी दिन तका काम कर रहे मगर परमेशवर के प्रती प्यार नहीं है मित्रो तो यह सब बेकार है आगे सुनिए क्या लिखा है यदि मैं अपनी संपूर्ण संपती कंगालों को खिला दू या अपनी देह जलाने के लिए देदू और प्रेम न रखू तो मुझे कुछ भी लाब नहीं आज लोगों ने क्या क्या किया है अपनी देह को किस तरीके से कोई काटो पर लेटा है कोई किसी ने अपने हाथ को सुखा कर दिया है कोई कुछ कर रहा है परमेश्वर को खुश करने के लिए परमेश्वर को खुश करना है ना ये सब बाते आजाएंगी, अरे, तो ये करना वो करना बिल्कुल ठीक, जब प्रेम आजाएगा, when you will have the love of God in your heart, तब जानते क्या होगा, तब आप धीरजवन्त होंगे, तब आप क्रिपाल होंगे, तब आप डाह नहीं करेंगे, तब अपनी बढाई नहीं करेंगे, तब अन्रीत नहीं चलेंगे, तब अपनी भलाई नहीं चाहेंगे, तब जुझुलाएंगे नहीं, तब पूराने, कुछ तोग कहेंगे, पाईसा अप छोड़ा से इसी पर बोलिये न, जुझुला जा रहे हैं, घर में जुझुला जा रहे हैं, आटा क्टम होगे तब ऑल्ड़ार, प्रेम कहां गया, अरे बसाला क्टम होगे, अरे तब बसाला क्टम होगे, बताएंगे नहीं, उसी बुरा मानने से, बुराई उत्पन होती मित्रों, और जय पाने की जो आपकी ललक है, जो जय पाने का मार्ग है, उसमें अवरोध हो जाता है, जब प्रेम होगा ना, तो इन सब चीजों पर आप जय पा जाएंगे, कुकर्म से आनंदित नहीं होंगे, सत्य से आनंदित हो रियल प्रेम, विद गौड, परमेश्वर से सच्चा प्रेम, ये सारी चीजे उत्पन करेगा, और एक भी चीज अगर कम हो रही है, अपने आपको चेक कीजिए, और कहिए, कहीं परमेश्वर के प्रती प्रेम तो कम नहीं हो रहा है, आज अजकल हम धिलेज नहीं धर पा र रहे है, आजकल हम जुझुला जा रहे है, आजकल हम अन्रीच चलने लगे है, आजकल हम सत्य नहीं पसंद करते हैं, हमको जुट-जुट पसंद है, जनते हैं क्यों, परमेश्वर का प्रेम कम हो रहा है, मित्रो, जो जय पाए, मैं उसी को उसका वारिस ठहराऊंगा, वही इनवस्टूओं का वारिस होगा, कौन है जो जय पाएगा, वो जो परमेश्वर से प्यार करता है, वो जो परमेश्वर के लिए अपने जान निचावर का निगलेते यार है, वो जिसको कोई भी दुनिया की चीज, ना मिरी ना गरीबी, कोई चीज, उसको परमेश्वर के प्यार से लग नहीं कर सकती, वही जय पाएगा मित्रों, वही जय पाएगा, और मैं चाहता हूँ कि जितने लोग इस संदेश को सुन रहे हैं, परमेश्वर आप सबसे बात कर रहा है, कहीं न कहीं अगर कोई कमी है, तो उसको आजी येशु मसी के नाम से दूर कीजिए, और क गहें, पर जय प्राब करते चलेंगे, जो करेक्टर प्रेम के दिए गए है, जब आप प्रभू से प्रेम करेंगे, तो प्रभू आपको ताकर दिएगा, कि उख ताकर बबहु आपको आशीच दें, जैवन से भी बड़ करके बनिए, उस जय को प्राब कीजिए, ताकि हमारे और आपके लिए ठेराया है, प्रभु आप सबको बहुत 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 आशीज दे, जय की आशीज दे, प्रेज दो लॉड, जय मसी की